विहार की जो क्रांतिकारी मिस्ट्री है वो थोड़ा देखने को मिला अब हमारी भारत जोड़ो नियाय यात्रा विहार से निकलेगी आपसे मिलने का मौका मिलेगा आपसे बाचीव करने का मौका मिलेगा ये हमने भारत जोड़ा यात्रा एक सार पहले की कन्या कुमारी से कश्मीर तर चले चार हजार किलोमेटर हर दोज 20, 20, 25, 30 किलोमेटर चलते थे छे बढ़े उठकर और लाखों लोग हमारे सार चले समुर्दर के तर्ट से शुरू किया हिमालय तक पहुच गया पुरा देश देखने को मिला युवाव से बात की किसानों से वज़्दूरों से साथ और घंडे बात होती थी अलग अलग लोगों से बात होती थी और फिर शाम को पंद्रा बीस मिनट ऐसे हम अपनी बार करते थे लोगों ने हम से पूछा चार हजार किलोमेटर चलने के क्या जरूरत होई तागी देखिए राहुल जी चार हजार किलोमेटर शार पहले कोई चला नहीं है आपको जरूरत क्यों पड़ी मैं कहता था देखिए पूरा का पूरा सिस्टम जो है मीडिया का सिस्टम हिंदुस्तान का सिस्टम चुने हुए लोगों के सब्सक्राइब तो नहीं दिखाते अगबानों पर नहीं दिख पड़ाते हैं कि अधानी अंबानी का चैरा दिखेगा उसके साइड पे आपको अश्वरिया राय अमिता बच्चन नाशते हुए दिख जाएंगे कि नाश करते हुए कि दो दिखेट वाले दिख जाएंगे मगर गरीब किसान मजदूर बेरोजदार युवा आप तो नहीं दिखने वाला जैसे हजारों किसान भीली के और चल रहे हैं उन पर तियर गयाज चला रहा है कि छर्रे मारे जा रहे हैं मैंने दो दिन पहले पिसानों से बात की फोन पे बात की कि एक सार्मी का जवान था उसके मुँपे छर्रे मार दिये कि मैंने उससे कहा देखो आप पहले देश के लिए लड़ रहे थे जब आप सेना में थे तब आप देश के लिए लड़ रहे थे मगर आप यह मत सोचो कि आप आज देश के लिए नहीं लड़ रहे हो जो आपने चर्रे मुह में लगे हैं यह भी आप देश बंती का काम कर रहे थे किस्सानों की लड़ाई लड़ रहे थे तो मीडिया में तो नहीं दिखेगा वही है आप देखलो यहां पे आपको बारत चोड़ो न्याय यात् सब्सक्राइब में है हसारों लोगों की बेट दिखेगी है वगर आप टीवी और करोंगे तो सिर्फ नरेव नमोदीजी का चेहरा दिखेगा तो तो सुना है वहां दुबाई में वहां के राज्या से गले मिल रहे हैं दो तीन बार गले मिलेंगे तो वो टीवी पे दिखने को मिलेगा इसलिए 4000 किलोमेटर हमें हम चले क्यूंकि हम डायरेक्ट जन्ता से बात कर रहे हैं मतलर यह तो पेले मिन वाले पी चॉली है इंको हमने पर एकमाने कर दिया है भारत चोड़ो याथ्रापे हमने नार दिया नहीं हमने नहीं नहीं दिया नारा भीट से निकला एक देन एक मिहट्टी बार दौरता हूँ आया पुलिस वाले ने उसको मारा पेले इधर से आया इधर से पुलिस वालों मुझा वह जुने। दूसरी साइड से हाने के कोशिश की फिर उसको फोगते लगे। अंत में वह दौटता हूए आता है मेरे सामने ऐसे घड़ा के कहता है राहु जी मैं समझ गया मैं जांता हूँ आप क्या कर लिए है मैंने उसे पूछा भाइया बताओ क्या करना हूँ और फिर बाशन में मेरे आज रही एक भीर से आवाज आई एक भीर से नारा आया है नफरत के बाजार में महपत की दुकान खोल रहे और सिर्फ मैंनी कौनता हूं यह पोई पर दूकाने आप सब के दिलों में हैं आपने देखा होगा कॉंग्रेस के किसी भी कारेकर्था को देखो हमारे नेताउटों को नेखो मुस्कुराते हुए चहरे बिढ़ेगे tiache no ना हो मुश्किल हो मैं भिनाया हो कंग्रेस पार्टी जो ही नहींत आइक कॉंग्रेस पार्टी के कारे चांटा मुझकूर आते हुए दिखी oh डेको सारे के सारी मुझकूर आ Stewart एसे फिर आ यह रोज अच Mississippi कि बाकी सब लोगों को कुछ नहीं मालूम कि आरेसेस और बीजेपी के लोगों को सब कुछ मालूम कि सोचे उनकी और देश में कौने कौने में नफरत फ़लाते रहते हैं मनिपूर को जला दिया एक जाद को दूसरी जाद से लडाते हैं एक धन को दूसरी धन से लडाते हैं तो उनके हिंसा और नफरत के खिलाव हमने बारे चोड़ए रातरा की और यह नारा दिया नफरत के बाजार में मौहद्वत की दुखा रास्ते में एक और मात पता लगी चार हजार किलोमेटर लाकों लोगों से मिले हमने पूछा वह यह बताओ यह देश में जो नफरत फैलरी है हिंसा फैलरी है ग्रोध है इसका कारण क्या है मैंने यह सवाल हजारों बार लोगों से पूछा आम जबता से पूछा नहीं मोधी नहीं मैं इसको बताता हूं मोधी मोधी इस चीज़ का चिल है वगर मोधी कारण में कारण दूजरा है और किसारों ने मुझे बताया युवाव ने बताया कि राहों जी हर रोज हमारे खिलाफ कोई न कोई अन्याई किया जाता है हिंदुस्तान में गरीब लोगों को कमजोर लोगों को 21 सदी में न्याई नहीं मिल सकता और इसका नतीजा नफरत और रिक्सा और यह भी कुछ सही बाद गरीब यक्ति जितने भी कोशिश कर ले किसार जितना भी चिला ले मजदूर जितनी जोरों से चिके उसे इस देश में मालूं है आप देखिए सबसे हमीर लोगों का नरेत्र मोदी जी ने चोहदा लाग परोर रुपया रग्जा बाद गिए सामने भाई, सामने आई ठीक है ठीक है सामने लाग परोर रुपया ओ देखिए जितने लगते, सांने कितने लगते कितने, हमट नरेगा का पूरी के पूरी नरेगा को चलनने के लिए एक साल के लिए 70,000 करोन रुपया सबसे गरीब लोगों के लिए एक साल में 70,000 करोन रुपया और सारे के सारे अभीव लोगों ने कहा देखो यह पैसा जाया हो जा 70,000 करोन रुपय मंद्रेगा में जाते हैं और 14 लाख क्रोन होने हिंदुस्तान के 10-15 सबसे अभीर लोगों को एक सेक्ड में कर्जा माप हो जाता है अग्बार में नहीं आता है क्यों कि अग्बार नहीं कि पहले एक अग्बार था वो एक टेलिविशन था मीडिया है एंडी टीवी उसको भी आजानीजी ने घरी दिया तो जहां भी आप देखें पिसानों के और देखो युवाव के और देखो मजदूरों के और देखो आपको हम्याए हम्याए दिखें 21 की सथी है आर्थिक अन्याए चालिज सार से सबसे ज़्यादा बेरोज़दारी यह हमारे सारे युवाव यह टेलफून ये घुमते हैं यह चाइना में बनता है इसका फाइदा चाइना की युवाव को मिलता है रोज़दार वो ले जाते हैं और होता क्या है चाइना का माल हिंदुस्तान के दस पंद्रा अरपती यहां बेचते हैं युए टाहिए चाहिञा होता है क्छीयेना की कम्पनियों ओफाइदा होता है और हमारे हैं थ recharge המצ्राव पतीयों को फाइदा उता है कप उसकुब चोब्टे मआ पारी है है मौल मीडिन बिस्टस वाले है चोटे चारने चलाते हैं हॉनके लिए कि अधिस टion के supporting नोट बंदी कि खत्म कर दिया सब्सक्राइब कि आप किसी से पूछ नीजिए यहां पर इंडेस्ट्री लोग करती थी कि सारी कि सारी बंद होए तो पिहार के लोग बाकी प्रवनेशन में जाके मजदूरी करते हैं कॉंट्राइबर कांट करते हैं यहां पर चार राख शिक्षा के मजदूरी करते हैं मजदूरी करते हैं उनको एक तिन में निकाला जा सकता है तो यह आपको सब्सक्राइब दिखेगा अच्छा है आपसे सवाज पुष्टा हूँ हिंडूस्तान में पिछणों की कितनी अबादी कितनी पच्छास परसेंट धीक है दलितों की कितनी अबादी बिहार में 22 15 परसेंट आधिवासियों की कितनी अबादी 8 परसेंट कितना हुआ पचास पंदरा और आठ इपिना हुआ थिहक्तर थिहक्तर हुआ न तो पिछड़ों की दर्यतों की आदिवाजियों की अबादी 73 पर से अब मैं आग से पूछता हूँ हिंदुस्तान की सबसे बड़ी 200 कंपनियों में उनकी लिस्ट निकालो मैंने निकाली है और उनकी मालिकों की लिस्ट में आदिवासी दलेत और पिछड़े कितने हैं मुझे बताओ इतने हैं जीरो एक नहीं है चलो छोड़ो ये बताओ उनकी सीनियर मैनेजमेंट में कितने हैं जीरो अच्छा बताओ मीडिया की कमपणी के मालिक ओविसी दलेत आदिवासी कितने जीरो जीरो प्राइवेट थसमतालों के मालिक बताओ जीरो प्राइवेट कोलेज यूनिवर्शेटी के जो बड़े-बड़े संस्ताएं उसमें बताओ कि जीरो एक नहीं दिखेगा आपको अब एक कान करो कॉंट्राक्ट लेबर की लिस्क निकालो मजदूरों की लिस्क निकालो और उसमें उनके नाम पढ़ो आपको सारे के सारे गले आदिवासियों कि चले मिलेगे उसमें तोड़े से जेनरल कास के अधरीब लोग मिलेगे यहां पर जेनरल कास के लोगे आप से पूछता हूं हिंदुस्तान के सबसे बड़ी कंप्रियों में गरीब जेनरल कास के लोगों के लिए कितनी जगे है मुझे बताओ जीरो नब्बे लोग इस देश को चलाते हैं नब्बे आएस अपसर इस देश के बजट को बाढ़ते हैं प्रधान मत्री नहीं बाढ़ता एंपी नहीं बाढ़ते हैं नब्बे अपसर देश के बजट को बाढ़ते हैं वो चुनाव नहीं लगते कभी वो पर्मनेंट रहते हैं चाहिए कुछ भी हो जाए चुनाव कोई भी चीच जाए हार जाए कोई परक्ति यह नब्बे लोग वही करोई पैठे रहेंगे कि मुझे बताओ नब्बे में से कि हत्ता प्रतिशाद वाले अबादियों के तिकने लोग भाई और मैंनों नब्बे अपसरों में से तीन पिछले वर्ट के उनको कोने में बठा रखता है तीन एसी और यह दादिवासी भाई या मैंनों अगर हिंदुस्तान की सरकार बजट में सो रुपे घर्च करती है तो ओविसी अपसर पांच रुपे करने लेता है कि अधिवासी अपसर सो रुपे में से दस पैसो का निड़ने लेता है और गलत अपसर सो रुपे में से एक रुपे का निड़ने लेते हैं मतलब अगर हिंदुस्तान की सरकार बजट में सो रुपे घर्च करती है तो इस देश की तिहकतर क्रतिशत आबादी सिर्फ छे रुपे दस पैसे का निड़ने लेती है कि अपने लिए और उसमें मेरे माइनॉरिटी बात नहीं थी उनको अलग रखता है वो भी 15 परसंट है तो बात समझें आप भोड़ देंटे हो आप अपनी सरकार चुनते हो वहां का नहीं है मगर कि 70 परसंट लोगों के लिए ना कॉर्परेंट इंडिया में जगें ना मीडिया में जगें ना बड़े उद्योगों में जगें ना विरोक्रसी में जगें ना हाई को दू जगे हाई का आनका मेरे पास है कि 650 हाई को जगें उसमें से अगर आप कि 73 परसेंट वाले लोगों को देखो कि 650 में से सो हाई कोट के जज्ज या दलिक या अदिवाजी या पिछले वर्क मतलब अबाली आपकी जीएस की कपैसा आपका आप देते हो आपने शर्ट करें दी यह जो गुलावी शर्ट पेंटेंट रुपे की शर्ट थी है कि इधानी और इसे जो सब्सक्राइब कि चार सो रुपे की शार्ट है जितनी जीएस की इन्हों ने दी उतनी फिस शर्ट के लिए अदानी और रफानी देंगे अब उतनी यह अब आठारा परसेंट शेट के लिए देंगे अठारा परसेंट अधाली देगा इनकी आमदनी कि पचास हजार रुपए उसकी आमदनी लाकव करोर रुपए जितनी चीज़ यह देता है उतनी चीज़ वो देता है है वो महल में रहता है वह वाइचा के उता है मगर जितनी ट्रीयेस्ट इंदूस्तान का मजदूर देता है उतनी चीज़ अदानी लिए अधियाए आपके चीज़ पैसा जाता है और आपकि कही भागीदारी यह नहीं ना मीडिया में ना सरकार में ना कॉर्ट में ना प्राइबेट हस्पतार वाले सिस्कम में ना कॉलेज उनिवर्सिटी वाले सिस्कम में कहीं नहीं हुआ आपके लिए एक नई कैटिगरी मिदा दी है कॉंट्रेक्ट लिवर एक दिन में आपको जूता बाते बाहर मिताला जा सकता है क्या वह है कि 73 परसेंट लोगों की जिला है सुबह उठो मजदूरी करोड और और अगर वाल पर्ची ने लगे एक मिनन में आपको घर बाहर पेट देते कि 73 परसेंट के साथ यह हो रहा है पूरे देश में हो रहा है इसलिए मैंने जाती जंगर्नों की बात उखाई मैंने का देखिए किसको चोट लगती है पहला काम डॉक्टर कहता है बहिया देखो आप में तो चोट लगी है चलो एक्सरे कराई अगर आपको हाथ जुटता है और अलपता जाते हो डॉक्टर कहता है इस नहीं करा हुआ एक दम आप उसको पकड़ते हो कैसे नहीं करा होगे तो चोट लगी है आप प्रेट आप पड़ेगा क्योंकि एक्सरे से पूरा पूरा पता लग जाता है जाती जंतरना समाजिक एक्सरे है कि इस देश में क्या हो रहा है और जाती जंतरना का मतलब आखन्यों सबसे पहले सब लोगों को बता देंगे कि वहिया इस देश में पिछड़े कितने गलित कितने आदिवासी कितने जेनरल कास के कितने उसके बाद हम फाइनेंशल सर्वे कराएंगे कितना धन किस मर्थ के हाथ में अगर देश सोने की च्ड़िया कहीं जाती थी यह आज भी सोने की च्ड़िया है मगर भाई और वह वेलो सोने की च्ड़िया आप के हाथ में नहीं है अधानी के हाथ में है इसी लिए जाती जातना से सब्सक्राइब लग जाएगा कि पिछड़ों के पास कितना धन है आदिवासियों के अधिक ना दन है गरीव जेनरेल कास के हाथ में कितना धन है और यह एक परसेंट लोग अलब पती लोग बड़े-ब्यूरोक्राइट इनके हाथ में कितना जाए दूद का दूद पाने का पादी हो जाएगा यह बाईयों और ने लोग रांतिकारी कदम है आजादी नेते हुई थी क्रांतिकारी कदम सफेद क्रांती घरी क्रांती क्प्यूटर ने विलूशे हुए वैसा ही एक रांतिकारी काम है और मैं आपको बता रहा हूं इसके बिना आप सब लोग मुखे मठ जाओगे कुछ नहीं बचेगा ना रोजबार मिलेगा ना आपके बच्चों के पाल भविश्य होगा क्यूंकि एक परसेंट लोग पुरा पुरा धन उठागे ले जाएंगे इसलिए मैं कह रहा हूं समाजिक न्याय का अगला कदम जाती जंगरना है और कॉंगरेस पार्टी इस काम को करके दिखा रहेगी कुछे दिन पहले हमने एक एतिहास से कदम उठाया पहली बार हिंदुस्तान की हिस्ट्री में हमने कहा कि हिंदुस्तान के किसानों को हम लीगल गैरन्टी देंगे MSP देंगे कानूनी गैरन्टी वाली MSP कॉंगरेस पार्टी हिंदुस्तान के हर किसान को देने जा रही है एतिहासी काम है जैसे ही मैंने चाती चंप्रावना की बात की मरें प्रसुदी की कहते हैं हिंदुस्तान में जात तो ही नी एक अमीर है एक गरीब है दो ही जात हैं भी कि अफिम पहले कहते थे मैं OPC हुँ आप मेने कहते हैं हमने MSP की गार्टी तीजे इने के लोग कहते हैं कॉंग्रेस पार्टी एक करी नी सकती है केहले हमारे बारे में कहते थे घ्लायाटी के तो करदाब माद करने के लिए कि हम समाजिक ने आए आर्थिक ने आए इन चीजों की बात करें और इन चीजों की नड़ाई नहीं पीजेटी ने राम मंदिर का उधाटन किया देखा आपने मुझे बताओ तीवे आप समने लेखा आपने उध्गाटन में एक गरीब यक्ति का चेहरा देखा कि हम बादी दिखे है अधानी दिखे अविता बांचल दिखे हरे देखे हिंदुस्तान के सारे सारे अरे अरबपती दिखे इसान दिखा मदू दिखा एरोजान युगा दिखा तो फिर बात समझ गें ये नरेंट्र मोदी जी दो तीन परसंट के लिए काम करते हैं ये पूरा ड्रमा जो चल रहा है आपके ध्यार को भरकाने का है तीवी वाले मिले हुए हैं मीडिया वाले मिले हुए हैं अधानी अधानी नने नमोदी ये दस-फंद्रा नोवी टीम है और इनका काम आपसे आपको जो जी एस्टी का पैसा है वो चीनने का है वो लेने का है और 24 गंटे आपके ध्यान को इदर उदर करने का देखो भी आउदर वो अश्वरिया नाचरी है अधान वर्चर ने घंच मारा और देखो भी आप विराठ कोली ने चौका मारा ओ भी या यह वो पाकिस्तान में लड़ा है और दो चाइन भी यह हो रहा है मगर हिंदुस्तान में कितनी बेरोजगारी है इसके बारे में नहीं भूलेगे जीसे अपैसा चार जा रहा है उसके बारे में नहीं बोलेगे किसांग्य Msp उसके बारे में दिखर में अपनी आपकी नहीं सकता वह आपका हें नहीं आपका हें नहीं तो यह हिंदुस्तान में आई है यह श्थान में एक तरफ निन्यान में प्रतिश हदलोग उसमें 50% पिछड़े लोग 15% दले गरीम जेनरल कास के लोग आदिवासि, माइमर्ड, ये सब और दूसरी तरफ चुनवे अरभपती नरेंद्र मोदी मीडिया इसलिए हमने बारद चड़ो यात्रा में नियाई शब जोगी आप सबाए इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी और इतने जोश से आपने मेरा यहां सुवादर किया दिल से आपका धन्यवाद करना जाता हूँ कर दो कर दो कर दो कर दो